Hey guys, good afternoon. This is S K and welcome into our channel mylive Trading. So guys, we are here again with a new live trading session in our V I P Telegram group. तो यहाँ पे जो telegram group है उसमें हम ये V I P session अपना अटेंड करेंगे। ऑलरेडी रूल्स मैंने यहाँ पे पोस्ट कर दिए हैं, ठीक है। तो जो V I P members हैं वो अवेयर हैं कैसे इसको करना है। कल का हमारा सेशन बहुत ही मज़ेदार गया था, उसकी वीडियो मैंने लाइव यहाँ पे दी है, ठीक है। आप जाके देख सकते हो यहाँ पे YouTube पे। ये कल का हमारा जो आठ बजे का सेशन है वो है। चलिए हम आज का सेशन यहाँ पे करते हैं अपना शुरू, एंड फिर हम डिसाइड करेंगे गाइस बाद में कि हमको और क्या डिस्कस करना है इस सेशन में। आज इस सेशन में थोड़ा सा मैं डिस्कशन करने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे जो वी I P members हैं उनके लिए थोड़ा सा एक गाइडेंस मैं दूंगा यहाँ पे। Guys, let's suppose our account balance is hundred dollar and we need to make five dollar in this session. So in this session our target is five percent of our balance. So in this in this session our target is five percent of our balance. मतलब अगर यहाँ पे आपका सौ डॉलर का बैलेंस है तो आपको पाँच डॉलर इस सेशन से कमाने हैं। एंड हमारे दो सेशन होते हैं, एक बारह बजे, आठ बजे। तो आप दोनों अगर आप अटेंड करते हो तो एटलीस्ट आपको टेन परसेंट का प्रॉफिट होना चाहिए और यही आपका डेली का टारगेट होना चाहिए प्रॉफिट या लॉस का। आज है ये हमारा सेशन बहुत ही स्पेसिफिक मनी मैनेजमेंट के साथ मैं यहाँ पे करने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें मैं गाइडेंस यहाँ पे दूंगा जितने भी मेंबर्स हैं। I hope कि आप लोग सारे फॉलो करोगे। अगर नहीं भी करोगे तो ये वीडियो मैं बाद में पोस्ट करूँगा YouTube पे, तो आप लोग जाके देख सकते हो एंड आप लोग सारे लोग उस मनी मैनेजमेंट को फॉलो कर सकते हो। मेरा बैलेंस यहाँ पे बड़ा है तो don't compare my balance with your balance, क्योंकि यहाँ पे रिस्क भी रहता है गाइस। ट्रेडिंग जब भी हम करते हैं तो रिस्क is there. हमको अपना मनी मैनेजमेंट प्लान लेके चलना है। तो अगर आप हंड्रेड डॉलर का आपके पास इन्वेस्टमेंट है तो you can set five percent target in each session. तो ये हमारा पहला सेशन है, इसके बाद आठ बजे हमारा सेशन होगा एक और, ठीक है। अभी यहाँ पे करेंसी देख लेते हैं कुछ, जहाँ पे हमको थोड़ा सा आ, कुछ समझ में आ जाए, फिर हम वहाँ पे अपना ट्रेड स्टार्ट करेंगे।
अभी यहाँ पे जस्ट यूरोप कंपोजिट और G B P U S D में देख लेता हूँ, यूरो यू एस डी में देख लेता हूँ। तो let's continue in euro U S D guys, ठीक है। यहाँ पे मैं देता हूँ euro U S D and two minute, ठीक है। और मेरा जो पहला इन्वेस्टमेंट है वो है मेरा फाइव परसेंट इन्वेस्टमेंट, ठीक। फाइव परसेंट इन्वेस्टमेंट मेरा पहला रहेगा, पहली ट्रेड मेरी जो मेरा पूरा इन्वेस्टमेंट है उसके साथ रहेगा, क्योंकि यहाँ पे मैं जो पहला सिग्नल लेने वाला हूँ वो यहाँ पे मोस्ट स्पेसिफिक और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन के साथ मैं लेने वाला हूँ। तो I will try to finish this session with two और थ्री ट्रेड्स, और ट्राई करूँगा मैं कि दो तीन ट्रेड में अपना ये जो टारगेट है पाँच परसेंट का ये हम अचीव कर लें एंड फिर हम अपना ट्रेडिंग जो है स्टॉप कर देंगे। तो यहाँ पे अभी कोई भी मुझे परफेक्ट कंफर्मेशन किसी भी इंडिकेटर से नहीं मिल रहा है। Once I will get the confirmation from any indicator, then I will try to uh, take trades. दो मिनट का यहाँ पे मेरा टाइम फ्रेम है, you can see यहाँ पे मुझे इंडिकेशंस ऑलरेडी मिल चुका है स्टॉकेस्टिक uh, का, यहाँ पे देखिए आप, लेकिन थोड़ा सा मैं वेट करूँगा गाइस, थोड़ा सा uh, मैं वेट करूँगा, जैसे ही मुझे और हिंट मिलेगी then मैं uh, जाऊँगा ट्रेड के लिए। यहाँ पे guys, let's suppose our account balance is hundred percent, we need to make five percent in the five dollar in this session. So in this case our target is five percent of our balance. Euro U S D hundred, ये टू एम टू मिनट, ये ट्रेड ये ट्रेड ट्रेड एक्सपायरी टाइम होता है गाइस, ठीक है। ये जो ट्रेड एक्सपायरी टाइम है ये मैं बताता हूँ दो minute. Let's wait for the right moment, then we will place trade. यहाँ पे अभी भी मार्केट जो है स्ट्रगल कर रहा है, तो थोड़ा सा मैं वेट करूँगा यहाँ पे, जब तक मुझे प्रॉपर कंफर्मेशन नहीं मिलेगा I am not going to place the trade. और अगर मैं यहाँ पे चाहूँ तो मैं यहाँ पे टाइम भी चेंज कर सकता हूँ, लेकिन मुझे वेट करना पड़ेगा यहाँ पे थोड़ा सा। यहाँ पे दो मिनट का यहाँ पे टाइम फ्रेम है मेरा, तो ये कैंडल बहुत अहम है, ये कैंडल के बाद मैं डिसाइड करूँगा। Let's wait this candle to finish. यहाँ पे देखिए दो चीज़ें आपको दिख रही हैं, स्टॉकेस्टिक कुछ और बता रहा है, ऑसम ऑसिलेटर कुछ और, और बता रहा है। स्टॉकेस्टिक यहाँ पे हमको डाउन बता रहा है और जो ऑसम ऑसिलेटर है वो हमारा अप हमको डायरेक्शन दे रहा है। तो we have to wait for the right confirmation, और we can apply M A C D also. M A C D भी आप यूज़ कर सकते हो, आर एस आई भी आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे देखिए डाउन ट्रेंड है, बिलो फिफ्टी है market, so don't take risk here, we have to wait for the right moment guys, क्योंकि हमारा जो इन्वेस्टमेंट है वो फाइव परसेंट का है, that means पाँच डॉलर का इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। यहाँ पे पाँच मिनट का ट्रेड मैं देख लेता हूँ कैंडल, क्या यहाँ पे है कैंडल का मूवमेंट। और यहाँ पे देखिए बिल्कुल जो सपोर्ट लेवल पे आके रुक गया है ये कैंडल। तो ये कैंडल का हम वेट करते हैं, पहले ये कैंडल को थोड़ा सा एक्सपायर होने देते हैं, तब हम डिसाइड करेंगे अपना। अभी कोई भी हलचल नहीं है। ये देखिए, ये देखिए यहाँ से मार्केट जा चुका है रिवर्स, और यहाँ पे मैं दो मिनट की ट्रेड लेने वाला हूँ अप डायरेक्शन में, ठीक है। ये मैंने लिया अप डायरेक्शन का ट्रेड, और यहाँ पे मैंने अपनी जो मनी मैनेजमेंट के हिसाब से है आपका, मैंने हंड्रेड परसेंट का सेट किया है जनरली सारे मेंबर्स का, लेकिन आ, मैं यहाँ पे ट्रेड प्लेस करूँगा अपने मनी मैनेजमेंट मैनेजमेंट के हिसाब से, क्योंकि you can see my balance, मेरा बैलेंस ज़्यादा है तो I have to set my target as per my balance. और मैं ये सेशन के अलावा भी यहाँ पे ट्रेडिंग करता हूँ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ मैं सेशन में यहाँ पे ट्रेडिंग करता हूँ, सेशन के अलावा भी मैं ट्रेडिंग करता हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ पे अभी जो है हमारे पास टाइम है अच्छा खासा, डेढ़ मिनट के आसपास टाइम है, और मार्केट जो है बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। चलिए वेट करते हैं, पहला सिग्नल है हमारा, और I will try to finish this session within two और थ्री सिग्नल्स। देखते हैं क्या होता है, बाकी राम जाने, but I will try my best guys, I will try my best. जो लोग वीआईपी मेंबर्स नहीं हैं, जिन्होंने वीआईपी ज्वाइन नहीं किया, you can join this channel my live trading, it's open group. अगर आप ये ज्वाइन नहीं करोगे गाइस तो आपको बहुत कुछ मिस होने वाला है। ये इस तरह के आपको वीआईपी सेशंस जो हैं वो इसी ग्रुप में मिलेंगे। V I P sessions, future signal, fix time के signals, giveaways, prize, promo codes, strategies, tricks, tips, बहुत सारी चीज़ें मैं यहाँ पे प्रोवाइड कराता रहता हूँ। तो अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपसे कुछ भी मिस ना हो। एंड अगर आपका कोई भी पर्सनल डाउट्स है, पर्सनल आपके कोई भी क्वेरीज हैं, क्वेश्चंस हैं regarding trading, regarding stock market, regarding option trading, regarding binary trading, regarding Olymp Trade या कोई और भी broker, you can directly text me at S K underscore traders. Within twenty four hours I will reply, you will get your reply within twenty four hours. तो डायरेक्टली बेझिझक आप मैसेज कीजिए, I will try to reply you within twenty four hours guys. ये मेरा रहा पहला ट्रेड और यहाँ पे ये हुआ मेरा प्रॉफिट। यहाँ पे ट्रेड क्लोज होने के बाद मैं देखूंगा, यस गाइस, बहुत ही सुपर I T M ये हमारे लिए हुआ है। यहाँ पे देखिए जितनी भी ट्रेड, आठ ट्रेड्स यहाँ पे मैंने प्लेस करी हैं आज के दिन में। ये कल का सेशन है, आज के दिन में मैंने आठ ट्रेड प्लेस की हैं और आठों के आठों फेल। अब मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको, पहले तो सुपर I T M, देखिए, कोई भी सेशन का मतलब ये नहीं है कि यार हमको सिग्नल कितने मिल रहे हैं, हमको दस सिग्नल मिल रहे हैं। अगर मैं आपको यहाँ पे पचास सिग्नल दूं और पचास में से तीस ओ टी एम करा दूं या तीस ओ टी एम हमारे लॉस हो जाएं, ठीक है, तो उससे कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। हमारा मेन जो मोटिव है, मेन जो एम होना चाहिए कि डेली का हमारा जो टारगेट है as per your balance, daily का जो टारगेट है वो अचीव होना चाहिए। जैसे ही आपका टारगेट अचीव हो जाए, चाहे प्रॉफिट हो चाहे loss, you have to stop trading for that day, ठीक है। फिर आप नेक्स्ट डे का वेट करो, नेक्स्ट डे आपको ट्रेडिंग करनी है, उस दिन आपको ट्रेडिंग नहीं करनी है। सिंपल सा फंडा है। अब यहाँ पे देखिए, जब भी आप इस तरह से करोगे ना तो आप डेफिनेटली लॉन्ग लास्टिंग सोचोगे, लॉन्ग टर्म में सोचोगे। सपोज करो अगर आप दस डॉलर डेली का कमाते हो आ, तो अगले दस दिन में आप सौ से कर लोगे दो सौ डॉलर का, ठीक है। और अगले दिन में फिर आप बीस का टारगेट रखोगे अपना, ठीक है, तो अगले दस दिन में आप चार सौ कर लोगे, यानी सौ से आप बीस दिन में चार सौ डॉलर का प्रॉफिट कर रहे हो गाइस, चार सौ डॉलर का अपना जो टारगेट है वो अचीव कर रहे हो। लेकिन ये तभी होगा जब आप अपने रूल्स पे स्टिक रहोगे, बिल्कुल फोकस रहोगे, दुनियादारी एक तरफ और आपके रूल्स एक तरफ, then only you can achieve this target. Otherwise आप दो तीन दिन में जो है अपना अकाउंट बैलेंस जीरो करके फिर आप परेशान होगे कि सर इसको मैं कैसे रिकवर करूं, ठीक है। तो वो चीज़ें नहीं करनी है, आपको प्रॉपर मनी मैनेजमेंट फॉलो करना है, प्रॉपर रूल्स फॉलो करना है। और यहाँ पे I think पाँच परसेंट का यहाँ पे मैंने लिया, यानी अगर आपने पाँच डॉलर का ट्रेड लगाया होगा तो यहाँ पे मैं देखूँ पाँच डॉलर का एट्टी टू परसेंट कितना हुआ, you can calculate. मुझे लग रहा है कि यहाँ पे अगर मैं पाँच डॉलर का ट्रेड यहाँ पे लेता हूँ तो हमको जो है चार पॉइंट कुछ डॉलर का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ होगा, ठीक है। तो मेरा जो आज का टारगेट है वो है पाँच डॉलर का। तो I hope अगर मैं एक डॉलर की भी ट्रेड लूँ या दो परसेंट की भी यहाँ पे रिस्क लूँ तो मुझे नेक्स्ट जो प्रॉफिट है वो मेरा पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो वेट करते हैं नेक्स्ट मूवमेंट का गाइस, और तब यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। वेट करते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे वेट करते हैं गाइस थोड़ा सा, ठीक है। फोर पॉइंट समथिंग मुझे कुछ प्रॉफिट यहाँ पे हुआ होगा, तो मैं यहाँ पे दो परसेंट का इन्वेस्टमेंट अगेन यहाँ पे लेके चलूँगा और सेम करेंसी यूरो यू एस डी, ठीक है। यहाँ पे euro U S D again, euro U S D and two minute investment मेरा रहेगा टू परसेंट का this time, ठीक है, क्योंकि अगर मेरा यहाँ पे ये टू परसेंट भी प्रॉफिट में जाता है that means कि हमने जो पाँच परसेंट का जो टारगेट है पाँच डॉलर का, उससे ज़्यादा ही हमने अचीव कर लिया यहाँ पे।
वेट करते हैं गाइस राइट मूवमेंट का। Let me apply the indicators, then we will decide. M A C D stochastic and awesome oscillator. देखिए मल्टीपल इंडिकेटर्स केवल आपको हेल्प कर सकते हैं, but you have to apply your own analysis, own brain. आपको खुद का माइंड यूज़ करना है, खुद का सेटलमेंट देखना है कि कैसे आप उसको एनालाइज कर रहे हो, ठीक है। कोई भी इंडिकेटर आपको परफेक्ट ये नहीं देगा कि यस ये गेट खुल गया और अब आप लगा दो, ऐसा कुछ नहीं होता है। अगेन टू परसेंट का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है मेरा, और यहाँ पे पाँच मिनट का चार्ट मैं एक बार देख लेता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पे जो ट्रेंड है बहुत स्ट्रॉन्ग है अपर डायरेक्शन का, जो पाँच मिनट की कैंडल है वो बहुत छोटी बन रही है। अगर ये इसको पूरा का पूरा एक्वायर करती है, पूरा का पूरा इसको आ, बनाती है, इसके बराबर कैंडल बड़ी बनती है, तो फिर मैं यहाँ पे आ, अपना डिसीजन चेंज करूँगा। लेकिन अभी के फ़िलहाल से मैं यहाँ पे अप डायरेक्शन के ही ट्रेड लेने वाला हूँ नेक्स्ट कैंडल पे, लेकिन थोड़ा सा कंफर्मेशन और लूँगा, मैं वेट करूँगा। मार्केट बहुत नीचे आ चुका है यहाँ पे, और एक कैंडल मुझे कोई अच्छी मिले जहाँ पे मैं ये ट्रेड प्लेस करूँ। पैराबोलिक का मुझे यहाँ ऊपर से सपोर्ट मिल रहा है, you guys can see this, parabolic का यहाँ पे मिल गया। एम ए सी डी भी डाउन डायरेक्शन में बता रहा है, और जो स्टॉकेस्टिक है वो भी यहाँ पे डाउन बता रहा है। ऑसम ऑसिलेटर अभी अप है, तो यहाँ पे we have to wait for the right confirmation. यहाँ पे हो सकता है कि हमारा जो सिग्नल है वो करेक्शन में हो, चार्ट जो है वो करेक्शन में है, क्योंकि यहाँ पे पिछले दो तीन घंटे से देखिए मार्केट रेगुलर ट्रेंड में है और अप डायरेक्शन की ट्रेंडिंग में है। तो I don't want to take risk here, let me wait for the right time, let me wait for the chart correction, then I will place the next trade. अभी मैं कोई जल्दबाजी नहीं करूंगा। हालांकि यहाँ पे देखिए तीनों के तीनों इंडिकेटर्स यहाँ पे हमको डाउन डायरेक्शन के ट्रेड बता रहे हैं, ठीक है, डाउन डायरेक्शन के ट्रेड बता रहे हैं। तो मैं पाँच मिनट का यहाँ पे देख लेता हूँ, और यहाँ पे यस गाइस पाँच मिनट की जो कैंडल है वो बहुत ही हेल्दी फॉर्म होती नज़र आ रही है, और वहाँ पे शेडो पार्ट कम है। तो ये कैंडल एक्सपायर होने देता हूँ, फोर्टी थ्री सेकेंड्स रिमेनिंग। यहाँ पे wait for the right movement guys. यहाँ पे देखिए पाँच मिनट की कैंडल एक बार और देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए बहुत पंद्रह सेकंड के चार्ट में अगर आप देखोगे ना तो आपको बहुत ही फ़र्क नज़र आएगा। यहाँ पे एकदम से बूम जो कैंडल्स हैं बहुत ज़्यादा बॉडी के साथ नहीं है, छोटी छोटी कैंडल्स हैं, तो यहाँ पे रिस्की हो सकता है। ये देखिए पंद्रह सेकंड के चार्ट में एकदम से बहुत ज़्यादा चार्ट अप डाउन हो रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करूँगा यार, थोड़ा सा और कंफर्मेशन मुझे चाहिए, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ ना प्रॉफिटेबल सेशन क्लोज करूँ बिल्कुल परफेक्ट उसके साथ, ठीक है। यहाँ पे डाउन दिया है मैंने दो मिनट का अगेन, और यहाँ पे दो ट्रेड मैं यहाँ पे प्लेस करता हूँ, हंड्रेड डॉलर ईच। वेट करेंगे हम यहाँ पे, इसको मैं हटा देता हूँ। चार्ट को एनालाइज करते हैं। यहाँ पे देखिए इस कैंडल में जो एक मिनट की कैंडल है इसमें हमको रिजेक्शंस मिल रहा है नीचे से। ये देखिए रिजेक्शन पार्ट बड़ा है, बॉडी पार्ट छोटा है, तो यहाँ पे अगर ये कैंडल हमको धोखा देके गई तो यहाँ पे फिर हमको लॉस हो जाएगा। ये कैंडल बहुत अहम है, जो ये उनतीस सेकंड है ये बहुत अहम है। ये candle at least red close होनी चाहिए, एटलीस्ट रेड क्लोज होनी चाहिए, then only we can get a chance to win this trade, क्योंकि मार्केट को फिर उतने जल्दी कवर अप करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। अगर कोई इस टाइप की कैंडल बनती है, जैसे ये कैंडल है, इतनी बड़ी कोई ग्रीन कैंडल बन गई, मान लो ये कैंडल है, ये आ नहीं रहा यार, ये कैंडल अगर बन गई तो तो हम कुछ कर ही नहीं सकते, वो तो फिर आप अपना एक बैड लक मानो, ठीक है। लेकिन अभी जिस हिसाब से कैंडल्स हैं उस हिसाब से अगर मार्केट चलता है तो हमारे फेवर में आ, रहने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि अगर जो पिछली कैंडल है वो रेड क्लोज होती है तो, और वो रेड क्लोज ही हुई है। Let's wait fifty three seconds more. लेकिन जिस हिसाब से फ्लक्चुएशंस हैं guys, you can see it can be I T M, it can be O T M. We have to wait, we have to wait wait for the trade expiry, then we will decide our next move. अगर ये ट्रेड हमारी विन होती है then we will close the session here only, क्योंकि हमारा जो पाँच परसेंट का टारगेट है, जो पाँच डॉलर का टारगेट है वो अचीव हो जाएगा। एंड हंड्रेड डॉलर के बैलेंस के हिसाब से मनी मैनेजमेंट को लेके मैंने ये सेशन किया है। And I will suggest you all the guys, जितने भी वी I P members हैं, नॉन वी I P members हैं, चाहे आप वी I P हो या नहीं हो यार, ठीक है, ये जो वीडियो बनाने का मतलब ही यही है आपको लर्न कराने का। अगर आपको वी I P sessions join करने हैं तो you can join our V I P sessions, लेकिन अगर आपको लर्निंग करनी है तो लर्निंग आप कहीं से भी कर सकते हो, no need to join V I P, आप डायरेक्ट YouTube से भी लर्न कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ये स्क्रीनशॉट मैं ले लेता हूँ, ये मैंने लिया एस के, और यहाँ पे देखिए ये ट्रेड भी हम विन कर गए। दो ट्रेड मैंने प्लेस करी थी, दोनों ही बड़े मज़ेदार डिफरेंस के साथ यहाँ पे हुई हैं, सुपर I T M again, ठीक है। यहाँ पे ये मैं दोबारा से डाल देता हूँ ग्रुप में ताकि लोगों को टाइम भी पता चले। गाइज यहाँ पे guys we completed our session target of five percent profit. Let's stop session and continue at eight P M, please share feedback. ठीक है, तो मेरा यहाँ पे एक जो मेन मोटिव है वो आपको ये बताना है कि देखिए जब भी आप कोई भी सेशन अटेंड करते हो या खुद से भी ट्रेडिंग करते हो तो एटलीस्ट आप यहाँ पे अपना जो मार्केट है है ना, उसके हिसाब से नहीं कि मार्केट बहुत अच्छा चल रहा है तो हम रेगुलर ट्रेड करते जाएं, जी नहीं। देखिए यहाँ पे मार्केट अच्छा चल रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि हम ट्रेड लेते ही जाएं। कोई भी चीज़ कोई भी चीज़ होती है उसका एक लिमिट होता है। आप जॉब भी करते हो तो लिमिटेड है वो, आपको नाइन ए एम जाना है एंड सिक्स पी एम आना है। ऐसे ही कोई भी बिजनेस हुआ, कोई भी चीज़ हुई, उसकी एक लिमिट होती है। जब तक उसकी कोई डेडलाइन नहीं होगी आपको पता ही नहीं चलेगा आपके गोल्स का, आपके टारगेट का एंड आपकी अचीवमेंट्स का। ठीक है, तो आपको डेली अपना टारगेट सेट करना है। It's a humble request to all the viewers, चाहे वो वी I P है, नॉन वी I P है, जितने भी YouTube पे मेंबर्स देख रहे हैं, please set your daily target. जैसे ही वो टारगेट अचीव हो जाए आपको ट्रेडिंग बंद कर देनी है, चाहे आपका उस दिन उस टारगेट में लॉस हो। अगर यहाँ पे मेरा पाँच परसेंट चाहे लॉस है चाहे प्रॉफिट है, आपको ट्रेडिंग बंद कर देनी है। सिंपल सा फंडा है। एंड एक और चीज़, यहाँ पे मैंने आपको पाँच परसेंट से स्टार्ट करके दिखाया है, वो इसलिए क्योंकि मुझे अपनी एक्सपर्टीज़ का पता है। ठीक है, मैं आप लोगों को सजेस्ट नहीं करूंगा, अगर आप एक्सपर्टीज़ नहीं हो, बिगनर लेवल के ट्रेडर हो, आपको कॉन्फिडेंस नहीं है अपनी ट्रेडिंग पे, तो आप एक परसेंट से स्टार्ट करो। ठीक है, एक परसेंट से स्टार्ट करो, तब आप उसको मार्टिंगल फॉलो करके या कैसे भी, जैसे आप जो आपका ट्रेडिंग स्टाइल है उसके हिसाब से फॉलो करके उसको अचीव करो डेली का टारगेट। लेकिन आपको टारगेट जरूर जरूर जो है सेट करना है। I hope guys video आपको मज़ेदार लगा लगेगा ये जब मैं अपलोड करूंगा। ठीक है, अब ये वी I P session है, रिकॉर्डेड है। चलिए यहाँ पे हमारे फीडबैक्स देख लेते हैं। अगर यहाँ पे देखते हैं, super I T M, another successful session, super I T M. Guys सारे सेशंस हमारे बहुत ही अच्छे जा रहे हैं। एक आध दिन अगर कोई ख़राब होता है तो वो हमारा बैड लक आप मान लो। जितने भी ये फोटोज़ आ रहे हैं ना, सारे के सारे आ, जितने भी यहाँ पे व्यूअर्स हैं जो अपने फीडबैक दे रहे हैं, देखिए thank you so much, amazing session. And जो भी thanks, thank you for your guidance, you are great sir. ये फीडबैक रियल है, आप देख रहे हो खुद यहाँ पे आ रहे हैं अपने आप, मैं कोई यहाँ पे कुछ नहीं कर रहा हूँ। Recover tomorrow losses, thank you sir. Can you please what strategy you you are using. मैं अभी यहाँ पे लाइव भी कर दूंगा, आपको देख लोगे। ब्रो I T M, तो ये सारे फीडबैक हैं, आते जाएंगे। ठीक है, मैं पोस्ट भी कर दूंगा और ये वीडियो भी अभी मैं पोस्ट करूंगा। गाइस आपको जो भी समझ में आए, जो भी आपको यहाँ पे डाउट्स लगे, जो भी आपके ओपिनियंस लगे, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना। एंड वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना guys, please, it's a humble request, क्योंकि जब तक आप अपना सपोर्ट नहीं दोगे तो यार एक अंदर से मोटिवेशन नहीं आता कि आप लोगों को फर्दर चीज़ें प्रोवाइड कराई जाए। ठीक है, YouTube पे भी हम लाइव कोर्स करेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन थोड़ा सा उसको अभी और एक्सप्लोर होने देते हैं ताकि सारे लोग उसका बेनिफिट ले पाएँ, ठीक है। सो I hope guys आपको अच्छा लगेगा ये सेशन जब आप लाइव देखोगे इसको YouTube पे। mylive trading ये ग्रुप है, अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिए। जो नॉन वीआईपी मेंबर्स हैं उनको अगर वीआईपी ज्वाइन करना है, आपको ऐसे सेशंस अटेंड करने हैं तो you have to join this V I P group, या आप डायरेक्टली मैसेज मुझे कर सकते हो एस के अंडरस्कोर ट्रेडर्स पे, ask me how to join V I P, I will guide you how you how you can join our V I P group to trade with us and to learn with us, to earn with us, ठीक है। मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys. Thank you so much.